गुड मॉर्निंग बच्चों। सेवन्थ क्लास बेटा, आज ये आपका चैप्टर है eight chapter, sir Chandrasekhar Venkata Raman. तो बेटा ग्लोबल वाले बच्चों का यह चैप्टर पहले से ही हो चुका है, लेकिन आज मैं दोबारा से इसको सबको रीड करा रही हूँ। तो कोई भी बच्चा ये क्वेश्चन ना करे कि मैम ये हमारा तो हो गया है, हमें करना है, नहीं करना है। तो ग्लोबल वाले बच्चों का हो गया है, इसलिए उन बच्चों को ये लर्न करना है। और जिन बच्चों का नहीं हुआ है वो बच्चे इसको अपनी नोटबुक में राइट करेंगे और सुनेंगे। तो बेटा हमारे चैप्टर का नाम है सर चंद्रशेखर वेंकट रामन। तो वेंकट रामन का जन्म 7 नवंबर सन 1888 में तमिलनाडु के तिरुचिरापल्ली नामक स्थान पर हुआ था और उनके पिता चंद्रशेखर अय्यर एसपीजी कॉलेज के भौतिकी के प्राध्यापक थे। उनकी माता पार्वती अम्मल एक सुसंस्कृत परिवार की महिला थी। तो बेटा इस चैप्टर के बारे में हम थोड़ा सा बताते हैं। चंद्रशेखर वेंकट रमन भौतिक शास्त्री थे और उन्होंने नई नई चीज़ों की खोज की थी और उनका आविष्कार उनके ही नाम से जाना जाता है। तो जो सर चंद्रशेखर वेंकट रमन थे, उन्होंने कहा है कि हमारी जो आसपास में प्रकृति में असंख्य चीज़ें बिखरी हुई हैं, यानी नेचर में, प्रकृति में हम अनेक चीज़ों को देखते हैं और उन अनेक घटनाएँ भी घटित होती हैं। तो प्राकृतिक सौंदर्य की ओर हम आकृष्ट भी होते हैं और घटनाएँ हमें अचंभित भी कर देती हैं। जैसे कि कई बार हम सोचते हैं, भाई बारिश कैसे होती है या हवा इतनी तेज़ क्यों चल रही है, तो इनके पीछे कोई ना कोई प्राकृतिक कारण छुपा ही रहता है। तो इनके पीछे छिपे वैज्ञानिक कारणों को जानने की चेष्टा अथवा प्रयास नहीं करते, जबकि हम इन इन सब के पीछे कोई ना कोई वैज्ञानिक सिद्धांत अवश्य ही होता है। तो आज हम इस पाठ में नोबेल पुरस्कार विजेता भारत रत्न चंद्रशेखर वेंकट रामन के विषय में पढ़ेंगे, जिन्होंने हमें यह संदेश दिया है कि हम अपने आसपास घटित हो रही विभिन्न घटनाओं की छानबीन वैज्ञानिक दृष्टि से कर सकते हैं। तो ये चैप्टर बेटा आपको पढ़ना तो अपने आप ही पड़ेगा सारा, लेकिन इनमें इसमें से कुछ मेन मेन बातें मैं आपको बता देती हूँ कि रामन 12 वर्ष की आयु में जब उन्होंने मैट्रिक की परीक्षा उत्तीर्ण कर ली थी, मैट्रिक यानी दसवीं, तभी उन्हें श्रीमती एनी बेसेंट के भाषण सुनने और उनके लेख पढ़ने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। रामन ने रामायण, महाभारत बहुत सारे ग्रंथों को पढ़ा था। इससे उनके हृदय पर बहुत अमिट छाप पड़ी थी, यानी उन्हें बहुत प्रेरणा मिली थी। और जब 1930 में मद्रास के प्रेसिडेंसी कॉलेज में प्रवेश लिया उन्होंने तो जो उनके प्राध्यापक थे, यानी अध्यापक थे, उनकी योग्यता से इतने प्रभावित हुए कि अनेक कक्षाओं में उपस्थित होने से छूट मिल गई उन्हें, यानी कि उन्हें ये ज़रूरी नहीं था कि वे हर कक्षा को अटेंड करें, क्योंकि वे बहुत योग्य थे। और उसके बाद उन्होंने भौतिकी में स्वर्ण पदक मिला उन्हें, और उन्हें 1907 में मद्रास विश्वविद्यालय में गणित में एमए की डिग्री प्राप्त की थी उन्होंने। तो बेटा उनकी ही रचनाओं के बारे में और उनके वैज्ञानिक जो उन्होंने खोज की थी उनके बारे में बताया गया है। तो इस चैप्टर में आप उनसे जितने भी उनके वैज्ञानिक सिद्ध <coughs> खोजें थी उन सबको उन्होंने बताया है। तो आ, लास्ट में बेटा मैं यही कहूँगी कि आपको यह चैप्टर पहले पढ़ें और उसके बाद इसमें से आपको इसके कठिन शब्द लिखने हैं और उसके बाद इसके वर्ड मीनिंग यानी शब्द अर्थ भी लिखने हैं। तो इसकी शिक्षा यही है कि किसी विशेष वस्तु या स्थिति को ध्यान से देखना चाहिए और हमें उसे समझने का प्रयास करना चाहिए।